जय हिंद दोस्तों, आज हम जिस भर्ती के बारे में बात करेंगे वो फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी कि एफसीआई की ओर से नई वैकेंसी का notification जारी हुआ है, यानी खाद्य विभाग की ओर से यहाँ पर नई वैकेंसी निकाली गई है। ऑल इंडिया वैकेंसी आपको यहाँ पर मिल जाएगी, यानी कि भारत के किसी भी कोने से आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। महिला और पुरुष कैंडिडेट भी यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज हम जिस recruitment की बात करेंगे वो फूड डिपार्टमेंट की ओर से नई भर्ती निकाली गई है। आपको जो यहाँ पर टोटल वैकेंसी दी गई है नौ सौ छियालीस प्लस आपको यहाँ पर वैकेंसी भी दी गई है। कैसे आपको यहाँ पर आवेदन करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत रहेगी, कब से कब तक आप यहाँ पर इस भर्ती के लिए ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं, सभी जानकारी आपको स्टूडियो में दी जाएगी। तो हो सके तो वीडियो कंप्लीट देखते रहिएगा। लेकिन इससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सअप ग्रुप के लिंक आपको यहाँ पर प्रोवाइड करा दिए गए हैं। और अगर आप हमारा व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और अगर आपको यहाँ पर इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगता है तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। अगर आपको उन्हें तभी लाइक करना, नहीं तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। जो इस भर्ती का recruitment ऑर्गेनाइजेशन नेम रहेगा वो फूड डिपार्टमेंट की ओर से ऑफिशियल notification यहाँ पर जारी किया गया है। नंबर ऑफ जो यहाँ पर वैकेंसी दी गई है नौ सौ छियालीस वैकेंसी दी गई टोटल। जो पोस्ट नेम होगा टोटल आपको यहाँ पर तीन प्रकार की वैकेंसी दी गई है। फूड सब इंस्पेक्टर यानी फूड एसआई की आपको यहाँ पर वैकेंसी मिलेगी, सप्लाई सर्विस और ग्रेड सेकंड के लिए आपको यहाँ पर वैकेंसी दी गई है। अप्लाई मोड जो होगा ऑनलाइन मोड से आपको यहाँ पर केवल इस भर्ती के लिए आवेदन करना होगा। Who can apply, तो भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर सकते हैं। महिला और पुरुष कैंडिडेट भी यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। अगर हम इस भर्ती के पे स्केल की बात करें, यानी कि जो आपको यहाँ पर सैलरी दी जाएगी, वैसे तो आपको यहाँ पर अलग अलग सैलरी दी जाएगी, यानी हर वैकेंसी के लिए अलग अलग आपको वेतन दिया जाएगा। पाँच हज़ार चार सौ से लेकर पैंतीस हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ तक आपको सैलरी दी जाएगी स्टार्टिंग में, बाद में यहाँ पर इसको इंक्रीज भी कर दिया जाएगा। अगर हम इस भर्ती के एप्लीकेशन फीस की बात करें, U R general OBC other state के लिए एक सौ दस रुपये पर कैंडिडेट आपको यहाँ पे करना होगा। अगर आप S C S T female candidate है तो आपको यहाँ पर कोई फीस नहीं देनी होगी और आपको फीस पेमेंट करनी होगी वो debit card, credit card, net banking फिर बैंक चालान द्वारा या आप इनको पे भी कर सकते हैं। अगर हम इस भर्ती के एज लिमिट के बारे में बात करें, अगर आप you are general candidate है अट्ठारह से चालीस, ओबीसी कैंडिडेट के लिए अट्ठारह से तैंतालीस, एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए अट्ठारह से और पैंतालीस एज काउंट की जाएगी, एक जून तक की जाएगी, यानी कि एक जून को आपकी जितने तो अट्ठारह से कम होने चालीस से ज़्यादा हो, यानी कि जो आपको यहाँ पर एज में छूट दी गई है, एस एस टी वालों को पाँच दी गई है, ओबीसी वालों को यहाँ पर तीन छूट भी आपको दी गई है। और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इस भर्ती जो फिजिकल टेस्ट हो किसी प्रकार का नहीं होगा, यानी कोई हाइट कोई वेट दौड़ भी आपके यहाँ पर नहीं होगी, यानी किसी प्रकार का कोई रनिंग टेस्ट भी यहाँ पर इस भर्ती के लिए नहीं होगा। ऑनलाइन फॉर्म फिल करना अगर आप चाहते हैं तो आपके पास इन डॉक्यूमेंट की ज़रूरत रहेगी, Aadhaar card, caste certificate, domicile, education सभी जानकारी, फोटो और सिग्नेचर अगर आपके पास है तो भी आप यहाँ पर इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। और आपके पास जो फोटो होना चाहिए उसका बैकग्राउंड लाइट कलर का होना अनिवार्य, जो सिग्नेचर होना चाहिए ब्लैक बॉल पेन से आपके यहाँ पर सिग्नेचर भी होने चाहिए। अगर हम इस भर्ती के एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें, अगर हम सिंपल दसवीं बारहवीं डिग्री डिप्लोमा आपने कुछ भी किया हुआ है तो आप यहाँ पर इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर आपने सिंपल दसवीं बारहवीं पास कैंडिडेट है, यानी कि अगर आपने सिंपल दसवीं और बारहवीं पास किया हुआ है तो भी आप यहाँ पर इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड, जो यहाँ पर इस भर्ती का सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा, यानी कि लिखित परीक्षा होगी, स्किल टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल एग्जाम रहेगा, सबसे लास्ट में आपकी फाइनल मेरिट बनाई जाएगी। कुछ वैकेंसी के लिए आपके यहाँ पर इंटरव्यू भी रखा गया है। ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपको वहाँ पर क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ जाना है और आपको वहीं से आवेदन करना होगा। अब देखिए फ्रेंड, जो यहाँ पर इस भर्ती का syllabus होगा, यानी कि जो एग्जाम पैटर्न रहेगा उसकी जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है। आपको यहाँ पर सब्जेक्ट के नेम दिख जाएंगे इस बॉक्स में, और जो आपको यहाँ पर सब्जेक्ट नेम रहेगा उसकी जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है। जो आपको यहाँ पर syllabus होगा उसमें आपको यहाँ पर चेक कर लेना कौन कौन से सब्जेक्ट आने वाले हैं, संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। इन्हीं की तैयारी कीजिएगा, इन्हीं में से आपको यहाँ पर क्वेश्चन पेपर वहाँ पर आ जाएगा। ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के लिए आपको यहाँ पर आ जाना है अप्लाई ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के लिए। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर इस भर्ती की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। अब आपको यहाँ से अपना ऑनलाइन फॉर्म फिल करना होगा, लेकिन अभी तक यहाँ पर इस भर्ती का फुल notification जारी हो चुका है, तो फुल notification डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर इस भर्ती का फुल notification आप आया हुआ है वो आपके सामने आ जाएगा। आप यहाँ पर भी चेक कर पाएंगे, सब इंस्पेक्टर की आपको यहाँ पर वैकेंसी दी गई है, superintendent food and supply service के लिए भी आपको यहाँ पर वैकेंसी दी गई है और ग्रेड सेकंड के लिए भी आपको यहाँ पर वैकेंसी दी गई है। इस भर्ती की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है, जहाँ से आपको यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म फिल करना होगा। अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर डेट भी बताई गई है, दस पाँच दो हज़ार तेईस को यहाँ पर notification जारी किया गया है, यानी कि दस मई को ही यहाँ पर notification जारी हुआ है। इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। जो इस भर्ती की इंपॉर्टेंट डेट रहेगी ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के लिए तीस मई से लेकर तीस अप्रैल तक आप यहाँ पे आप यहाँ पर इस भर्ती के लिए ऑनलाइन फॉर्म फिल भी कर पाएंगे। और मैं आपके लिए वो वीडियो बना दूं किस प्रकार से आवेदन किया जाएगा, तो उस वीडियो का लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा, आप यहाँ से वो वीडियो भी देख पाएंगे। और अगर आपका अभी भी कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, मैं जरूर रिप्लाई कर दूंगा। जय हिंद, वंदे मातरम।